Hello my YT family, आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ पौष्टिकता से भरपूर राजस्थानी गोंद के लड्डू। इसे राजस्थान में स्पेशली सर्दियों के समय बनाया जाता है। हर प्रकार की कमजोरी को दूर करते हैं, सर्दियों में हमारे इम्यून सिस्टम को बढ़ाते हैं, हमें ठंड से बचाते हैं। सर्दियों में इसे सुबह नाश्ते के समय खाया जाता है। इसे बच्चे और बूढ़े दोनों ही खा सकते हैं। चलिए इस गोंद के लड्डू की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। इन लड्डुओं को बनाने में करीबन 200 से 250 ग्राम घी यानी 2 कप घी लगेगा। उसके बाद हम एक कढ़ाई में एक पैन में थोड़ा सा घी गरम करेंगे और उसमें एक कप काजू बादाम को हल्का गोल्डन कलर का होने तक फ्राई कर लेंगे और उसे प्लेट में निकाल देंगे। थोड़ा सा घी और डाल करके यहाँ पर मैं एक कप गोंद को जो है अच्छे से फ्राई कर लूँगी। गोंद हमें बारीक सा यूज़ करना है, गोंद को लाल नहीं करना है। लाइट गोल्डन लाइट कलर का होने के बाद आप इसे निकाल लें। फिर कढ़ाई थोड़ा सा और घी डाल करके और बाकी बचे हुए गोंद को भी फ्राई कर लेंगे। गोंद अगर मोटा है तो आप उसको थोड़ा सा हमाम दस्ते में बारीक करके और उसके बाद ही इसे फ्राई करें, वरना वह अंदर से कच्चा भी रह सकता है। यहाँ पर एक कप गोंद को फ्राई करने में करीबन एक कप घी का इस्तेमाल मैंने यहाँ पर किया है, यानी एक कप गोंद में एक कप घी जो है वो हमें चाहिए। उसके बाद हम काजू बादाम को मिक्सी में ऑन ऑफ करके दरदरा सा इसका पाउडर बना लेंगे। अब उसी पैन में हम एक चम्मच घी गरम करके और उसमें एक कप के करीबन यहाँ पर फूल मखाने को भी अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। इन मखानों में कैल्शियम, विटामिन, फास्फोरस सारी प्रकार के न्यूट्रिशंस हैं। हाथ से इसे चेक कर लेंगे और हाथ से ही आसानी से टूट रहा है तो इसे मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसको ऑन ऑफ करके दरदरा सा पेस्ट बना लेंगे। इसके बाद ए, सेम कढ़ाई में हम एक से दो चम्मच घी गरम करेंगे और उसमें हम नारियल का बुरादा एक कप जो है वो यहाँ पर डाल करके इसको भी अच्छे से फ्राई करेंगे। लाइट गोल्डन कलर का होने के बाद इसको भी प्लेट में निकाल देंगे। अब मैंने यहाँ पर बाकी बचा हुआ घी जो कि एक कप के करीबन है वो मैंने यहाँ पर लिया है और एक कप घी में मैं यहाँ पर दो कप आटा जो है वो इस्तेमाल करूँगी और दो कप आटे को डाल करके करीबन आधा घंटा यानी 30 से 35 मिनट तक के लिए इसे हम बादामी कलर का होने तक के लिए भून लेंगे। इसे इस समय आपको अपनी आंच लो टू मीडियम फ्लेम पर रखनी है। आटे की सिकाई में करीबन आधा घंटा लग जाता है। आंच को हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी ना भुने, वरना आपका आटा जल्दी से लाल हो जाएगा। गोंद के लड्डू बनाते समय सबसे इम्पॉर्टेंट टिप इस आटे की सिकाई है। इसे हमें बहुत ही आराम से इस आटे को भुनना है। अब उसके बाद जब तक हमारा आटा सिक रहा है, हम यहाँ पर गोंद को कटोरी की मदद से अच्छे से क्रश कर लेंगे। ऐसा करने से इसके मोटे-मोटे पीसेस हमारे दांतों में नहीं चिपकेंगे। उसके बाद काजू बादाम को जो मैंने मिक्सी में पीस लिया था वो इसमें डाल देंगे।
नारियल का बुरादा भी इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और यहाँ पर मखानों को भी मैंने जो है मिक्सी के जार में हल्का सा क्रश कर लिया था, वो डाल देंगे। एक से डेढ़ चम्मच इलायची पाउडर डाल देंगे। एक बड़ा चम्मच काली मिर्ची को मैंने यहाँ पर पीस लिया है, वो डाल देंगे। और दो चम्मच सौंठ, यहाँ पर पीसी भी मैंने सौंठ ली है। सौंठ पाउडर हमें सर्दियों में वायरल इन्फेक्शन से बचाएगा। अब इसके बाद जब तक हम आटे की सिकाई कर रहे हैं, हम यहाँ पर गुड़ की चाशनी बना देंगे। तो मैंने यहाँ पर आधा कटोरी पानी लिया है और उसमें मैंने यहाँ पर 250 ग्राम गुड़ को हल्का सा रफली चॉप करके डाला है। मोटे मोटे पीसेस डालने से वो अच्छे से गलते नहीं है। अब जब तक हमारी गुड़ की चाशनी बन रही है, तब तक हम इस आटे को इस सारे ड्राई फ्रूट्स के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वीडियो में आप आटे का कलर देख पा रहे हैं, आपको इसी तरीके से आटे को बादामी कलर तक का होने तक के लिए भुनना है। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर गुड़ भी जो है वो मेल्ट हो गया है। अब इस चाशनी में उबाल आने का वेट करेंगे। जैसे ही चाशनी में उबाल आने लगेगा, उसके बाद एक कटोरी में पानी लेकर के और उसमें थोड़ी सी गुड़ की चाशनी को डाल के देखेंगे। हाथ में थोड़ा सा उंगलियों में चेक कर लेंगे। जैसे ही ये थोड़ा सा बंधने लगेगा, उतना ही हमें इसे जो है पकाना है। हमें एक या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है। गुड़ को अच्छे से मेल्ट होने तक के लिए भुनना है। अब इस गुड़ को इस आटे के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके गोल गोल लड्डू बना लेंगे। देखिए, हमने लड्डू में इतना अच्छे से घी डाला है कि हमारे हाथ हाथों में भी घी दिखाई दे रहा है। इस सारे मिक्स मिश्रण को ठंडा होने से पहले पहले आपको इसको जल्दी से इसके लड्डू बना देने हैं। अगर मिश्रण ठंडा हो जाएगा तो घी जम जाएगा तो उसके लड्डू आसानी से नहीं बंधेंगे। तो मैंने यहाँ पर हल्के गरम में ही इसके सारे लड्डू बना दिए हैं।
तो लीजिए, तैयार है हमारे पौष्टिकता से भरपूर राजस्थानी गोंद के लड्डू।
इतने सामान से मैंने इतने लड्डू बनकर के तैयार किए हैं। ये गोंद के लड्डू सर्दियों के लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं। हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत करते हैं, हमारे हड्डियों का दर्द, जोड़ों के दर्द के लिए फ़ायदेमंद है। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।